अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, noorani khabaren में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, अल्लाह ताला का रहमो करम होने लगा है। अब तमाम मुसलमानों की दुआएं कबूल होती नज़र आ रही हैं। सीएए और एनआरसी के खिलाफ धरना प्रदर्शन कामयाब होने लगे हैं। हाल ही में अदालत ने भीम सेना प्रमुख चंद्रशेखर को शाहीन बाग़ जाने की इजाज़त दे दी है। चंद्रशेखर पहले ही नागरिकता संशोधन कानून और एनआरसी का विरोध करते आ रहे थे, जिसे लेकर जेल से रिहा होते ही वो बीते जुम्मे को दिल्ली की शाही जामा मस्जिद पर पहुंचे थे। उन्होंने अपनी आवाज़ को बुलंद करते हुए सीएए और एनआरसी की मुखालफत की थी। नाज़रीन, तकरीबन महीने भर से धरना प्रदर्शन कर रही शाहीन बाग़ की मासूम खवातीनों की आवाज़ों को और बुलंद करेंगे। हम आपको बता दें कि भीम सेना प्रमुख चंद्रशेखर को सरकार और उसके नुमाइंदों ने शायद इसलिए दूर रखा क्योंकि दिल्ली में विधानसभा के चुनाव थे। बीजेपी को ये महसूस हो रहा था कि कहीं कांग्रेस या उसके कोई सहयोगी दल चंद्रशेखर को दिल्ली से किसी विधानसभा सीट से टिकट देकर चुनाव ना लड़ा दें, जिससे कि उनका प्रत्याशी धूल फांकता नजर आए और एक सीट का नुकसान हो जाए। नाजरीन, एक सीट का ही नहीं बल्कि चंद्रशेखर के आने से बीजेपी को अपनी कब्र खुदने का भी डर सता रहा था। शायद इसीलिए नामांकन तक भारतीय जनता पार्टी ने चंद्रशेखर को धरना स्थलों पर जाने से रोका था, लेकिन अदालत ने अब उन्हें शाहीन बाग़ जाने की इजाज़त दे दी है और वो बुधवार यानी 22 जनवरी को शाहीन बाग़ पहुंचकर सीएए और एनआरसी के खिलाफ सरकार को फिर से ललकारेंगे। नाजरीन, उम्मीद करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला शाहीन बाग़ की खवातीनों को उनके मकसद में कामयाबी अता फरमाए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने जानने मिलने वालों और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल noorani khabaren पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।